Factors of production, देखिए Production क्या होता है उसकी मीनिंग डेफिनेशन हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर ली। तो Production में क्या होता है कि डिफरेंट एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती हैं जिसके जरिए इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट किया जाता है, या फिर कह लीजिए कि रॉ मटेरियल को हम फिनिश प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं। अब आपको सपोज कि ब्रेड बनाना है, ब्रेड प्रोड्यूस करना है, ब्रेड मैन्युफैक्चर करना है, तो उसके लिए आप क्या करते हो कि जो रॉ मटेरियल होता है उसकी नीडिंग करते हो, उसको राइजिंग करते हो, उसको शेप देते हो, उसको बेक करते हो, पकाते हो, फिर आपके सामने जो है ब्रेड बनकर तैयार होता है। तो ये जो पूरी एक्टिविटी जो आपने परफॉर्म की रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करके ब्रेड बनाने के लिए, वही चीज़ Production कहलाती है। क्लियर? तो Production क्या हो गया, एक पूरा प्रोसेस हो जाता है। तो ये जो प्रोसेस है Production का कि यहाँ पे आपको जो है रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करना है, रॉ मटेरियल को रेस्ट करना है, नीड करना है, राइज करना है, तो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ होती हैं। तो उसको परफॉर्म करने के लिए आपको जो है labour की रिक्वायरमेंट पड़ती है, वर्कर की रिक्वायरमेंट होती है। अब रॉ मटेरियल खुद ब खुद तो उठ के जो है मिक्स नहीं हो जाएगा, खुद ब खुद उसको जो है आप नीड नहीं कर पाओगे या बेक हो जाएगा, उसके लिए आपको labour की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। अब बेक करने के लिए आपको मशीनरी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। भाई बेक करना है, पकाना है, तो इसको लिए आपको गैस या फिर जो आजकल इलेक्ट्रिक मशीन आती है उनकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी। क्लियर? अब मशीन परचेज करने के लिए आपको पैसे की भी रिक्वायरमेंट पड़ेगी पड़ेगी capital की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। क्लियर? बिल्डिंग चाहिए होगा आपको, फैक्ट्री चाहिए होगी, उसको ट्रांसपोर्टेशन के लिए गाड़ियाँ चाहिए होंगी। क्लियर? अब ये जो सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी है और labour को जो सैलरी देनी है, ये कौन करेगा? ये entrepreneur करता है। एक जो रिस्क टेकर होता है, entrepreneur कौन है? एक पर्सन है जो कि बिजनेस परफॉर्म करता है, जो बिजनेस एक्टिविटी को परफॉर्म करता है। वो जो है उसको ब्रेड बेचना है, ब्रेड बनाना है, ब्रेड बनाकर जो है उसको मार्केट में सेल करना है और प्रॉफिट कमाना है। तो उसके लिए यानी कि ब्रेड बनाने के लिए उसको ये सारे Production प्रोसेस परफॉर्म करने पड़ेंगे। उसके लिए उसको जो है रॉ मटेरियल इकट्ठा करना पड़ेगा, उसके लिए आपको जो है फैक्ट्री बनानी पड़ेगी, उसके लिए जो है मशीनरी परचेज करनी पड़ेगी, उसके लिए वर्कर्स को हायर करना पड़ेगा। तो ये सारा काम कौन करता है? entrepreneur करता है। तो यही जो land, labour, capital और entrepreneur होते हैं, इन्हीं को क्या कहा जाता है? फैक्टर ऑफ Production कहा जाता है। यानी कि ये सभी चीज़ें Production करने के लिए यूज़ की जाती हैं, तो that is factor of production. तो अकॉर्डिंग टू लिप्सी, लिप्सी ने डिफाइन किया कि resources used to produce goods and services are called factor of production. तो यानी कि वो रिसोर्सेज जो कि Production में यूज़ किए जाते हैं किसी भी गुड्स या सर्विसेज के, किसी भी गुड्स को बनाने के लिए जो रिसोर्सेज यूज़ किए जाते हैं उनको हम factors of production कहते हैं। They are used in the process of production. तो जो इकोनॉमिस्ट हैं उन्होंने जो है फैक्टर ऑफ Production को फोर मेन कैटेगरी में डिवाइड किया। कौन कौन से? जो भी हमने पीछे देखा, that is land, labour, capital and entrepreneur. तो एक एक करके देखिए, तो देखिए land कहने का मतलब यहाँ पे हो गया अर्थ, यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज। अर्थ से आपको क्या मिलता है? रॉ मटेरियल मिलता है, डिफरेंट नेचुरल रिसोर्सेज मिल रहे हैं, यानी कि आपको जो फ्री गिफ्ट होते हैं नेचर के, land, फॉरेस्ट, मिनरल, वाटर, ये सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं और इनका यूज़ करते हैं हम Production के लिए। तो land कहने का मतलब यहाँ पे हो गया सिर्फ ज़मीन नहीं, यहाँ पे land के साथ साथ फॉरेस्ट, मिनरल, वाटर या फिर जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं जो फ्रीली हमें अवेलेबल होती हैं नेचर के द्वारा, वो सारी चीज़ें वो हमारा फैक्टर ऑफ Production कहलाती हैं। क्लियर? उसके बाद फिर आता है अगला labour, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, रॉ मटेरियल्स हैं, उनको कन्वर्ट करने के लिए, मशीनरी को ऑपरेट करने के लिए, डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो फिजिकल या फिर मेंटल एक्टिविटीज़ होती हैं उसको परफॉर्म करने के लिए हमें labour की रिक्वायरमेंट होती है। तो labour यानी कि ह्यूमन रिसोर्स या फिर ह्यूमन एफर्ट कह लीजिए, means physical and mental effort of human in the production process. अब Production कैसे करना है, मशीनरी कहाँ लगेगी, मशीन को ऑपरेट कैसे करना है, मशीन को चलाएगा कौन, ये सारी चीज़ें तो ह्यूमन ही परफॉर्म करते हैं ना। ह्यूमन ही है जो कि सोचेगा कि मशीन को कब चलाना है, कितने बजे चलाना है, कितनी देर चलाना है, कितनी देर पकाना है, ठीक है। ये ह्यूमन ही फिजिकली परफॉर्म करता है और मेंटली भी परफॉर्म करता है, यानी कि डॉक्यूमेंटेशन हो गया, ये सारी चीज़ें जो है मेंटल वर्क होते हैं। जो blue collar, white collar, manager, supervisor, अलग अलग एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि परफॉर्म की जाती हैं Production प्रोसेस में। तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, labour चाहिए, क्लियर। उसके बाद फिर आता है capital. अब ये सारी चीज़ें जो आपको रॉ मटेरियल परचेज करना है या फिर आपको जो है वर्कर को सैलरी देनी है या फिर Production के लिए आपको मशीनरी चाहिए, बिल्डिंग चाहिए, आपको फैक्ट्री चाहिए होगी, मशीनरी, टूल्स, इक्विपमेंट, ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। तो वो सब किस में आ जाता है, capital आइटम्स में आ जाता है। तो capital में मनी फाइनेंस होता ही है, इसके साथ साथ आपकी machinery, tools, equipment, factory, building, ये सारी चीज़ें जो है capital में इन्वॉल्व हो जाती हैं। और वहीं पे जो फोर्थ है that is entrepreneur या फिर आंट्रप्रेन्योरशिप कहीं कहीं पे आपको देखने को मिलेगा। तो entrepreneur मतलब कि क्या हो गया कि एक पर्सन जो ये सारी एक्टिविटी को अरेंज करता है, यानी कि एक पर्सन होता है जो रिस्क लेता है और एक बिजनेस स्टार्ट करता है। बिजनेस किस चीज़ का स्टार्ट किया, सपोज की जो एग्जांपल लिया हमने ब्रेड का, कि वो ब्रेड बनाएगा, मार्केट में बेचेगा, प्रॉफिट कमाएगा। अब ब्रेड बनाकर मार्केट में बेचने के लिए उसको पहले Production प्रोसेस जो पूरा परफॉर्म करना पड़ेगा। अब उस Production प्रोसेस को परफॉर्म करने के लिए उसको land की रिक्वायरमेंट, labour की रिक्वायरमेंट और capital की रिक्वायरमेंट होगी। तो entrepreneur होता है जो एक बिजनेस सेटअप करता है, उसमें जो है रॉ मटेरियल लेगा, उसमें land का यूज़ करेगा, उसमें labour को, वर्कर को हायर करेगा, उसको जो है capital लगाएगा और वो जो है मैन्युफैक्चर करेगा ब्रेड, और ब्रेड बनाने के बाद उसको बेचता है और प्रॉफिट कमाता है। तो entrepreneur कौन हो गया, the person who organise the things to produce new product. यहाँ पे entrepreneur कौन हो गया कि नया प्रोडक्ट बनाने के लिए या फिर जो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो चीज़ों को ऑर्गेनाइज करता है उसी को हम entrepreneur कहते हैं। Arrange finances, hire employees, take risk and innovate. वो नया प्रोडक्ट, नया टेक्निक, कुछ ना कुछ नया डेवलप करता है। तो रिस्क कौन लेता है, entrepreneur लेता है। entrepreneur ही है जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ के लिए जो है पूरा चीज़ें ऑर्गेनाइज करता है और फिर फाइनली प्रोडक्ट बनता है, उसको जो है मार्केट में वो सेल करता है। तो जैसे आपने नाम सुने होंगे Dhirubhai Ambani, J R D Tata, Jeff Bezos हैं जो कि अमेजोन उनके नाम पे है। तो ये सब क्या है, ये entrepreneur हैं। तो कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बिना entrepreneur के वर्क नहीं कर सकती। तो entrepreneur वहाँ पे होता ही होता है, कोई एक ऐसा पर्सन होगा जो रिस्क लेगा, बिजनेस को सेटअप करेगा, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करेगा, फिर उस ऑर्गेनाइजेशन में, उस मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में land, labour, capital की रिक्वायरमेंट होती है और उसका यूज़ करके प्रोडक्ट जो फिनिश गुड्स बनता है उसको फिर फाइनली मार्केट में सेल किया जाता है। तो होप आपको समझ में आएगा कि फैक्टर ऑफ Production क्या है, land, labour, capital and entrepreneur. Wish you all the best, keep watching.